जय हिंद दोस्तों, आज हम thermodynamics के कुछ बेसिक पॉइंट को स्टडी करेंगे, ठीक है। विदाउट इसके आप thermodynamics को अच्छे से नहीं समझ पाओगे, ठीक है। तो ये जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं इनको समझना बहुत ज़रूरी है। तो आइए इस वीडियो में छोटे-छोटे कुछ पॉइंट है उनको समझेंगे। इस वीडियो में हम system देखेंगे, system क्या होता है, surrounding देखेंगे, ठीक है, Boundary देखेंगे और system के टाइप्स देखेंगे। तो ये चीज़ें हम इसमें बेसिकली देखने वाले हैं, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं system से। Thermodynamics की जो ये सीरीज चल रही है इसमें आप अपना पूरा योगदान दीजिए, पूरी वीडियो को देखिए। अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक करना, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं system से। System जिसे कि हम निकाय कहते हैं। अब निकाय क्या होता है इसको समझना अच्छे से, ठीक है। ब्रह्मांड में ऐसी वस्तु जिसके बारे में हम अध्ययन करना चाहते हैं वह वस्तु निकाय कहलाती है या system कहलाती है। ये तो बेसिकली परिभाषा थी। अब समझिए, इसको समझने का प्रयास करिए कि हमारे यूनिवर्स में, ठीक है, है ना, यूनिवर्स में कोई भी थिंग्स, कोई भी वस्तु या कोई भी चीज़ या कोई भी आदमी, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। कोई भी चीज़ ले लो, अगर उसके बा-, बारे में आप अध्ययन करना चाहते हो या फिर आप उसके बारे में ऑब्जर्व करना चाहते हो, ठीक है, उसके बारे में कुछ स्टडी करना चाहते हो, उसके बारे में कुछ जानकारी लेना चाहते हो, तो वो चीज़ हमारी system हो जाएगी, ठीक है, या निकाय हो जाएगा। कोई भी चीज़, सपोज that यहाँ पे एक बोतल रखी है, ठीक है, ये कोई बोतल रखी है इस प्रकार की, तो इस बोतल के बारे में मुझे अध्ययन करना है या इसके बारे में कुछ ऑब्जर्व करना है, तो ये बोतल हमारे लिए क्या हो जाएगी, system हो जाएगी या फिर निकाय हो जाएगी, ठीक है। तो निकाय आपको समझ में आया होगा कि ब्रह्मांड में ऐसी वस्तु, वस्तु कुछ भी हो सकती है, कोई आदमी भी हो सकता है, ठीक है ना। सपोज that ये कोई क्लास है और क्लास में पर्टिकुलर एक आदमी को देख रहे हो, एक बच्चे को देख रहे हो, एक स्टूडेंट को देख रहे हो, तो ये स्टूडेंट आपके लिए system हो जाएगा, ठीक है। उसके बारे में अगर आप ऑब्जर्व करना चाहते हो तो आपके लिए system हो जाएगा, ठीक है, है ना। तो I hope कि आपको system क्लियर हो गया होगा। System समझना बहुत ज़रूरी है, इस पे बहुत से पॉइंट है जो आपको आगे क्लियर होते जाएंगे, ठीक है। तो ये जड़ है एक हिसाब से thermodynamics की। अब देखते हैं surrounding को। System को छोड़कर बाकी सब को परिवेश कहा जाता है। अब देखना क्या खेल क्या है, फंडा क्या है, ठीक है। ये देखो, ये कोई बॉटल है, ठीक है, ये हमारी क्या थी, system थी, है कि नहीं, बोला था ना मैंने अभी कि ये system थी। तो इस बॉटल को छोड़ के जितना भी इसके चारों ओर जो भी उपस्थित है, ठीक है ना, इसके चारों ओर जो भी चीज़ें उपस्थित है, चाहे वो वायुमंडल है, चाहे कोई अदर चीज़ है, चाहे इसके चारों ओर लोग खड़े हो या फिर कुछ, कुछ भी अदर थिंग्स इसके चारों ओर हो, तो उसको हम surrounding कहेंगे, ठीक है, परिवेश कहेंगे। परिवेश मतलब उसके चारों ओर जो भी चीज़ें हैं, ठीक है ना। जैसे एक क्लास में एक बच्चा बैठा हुआ, ये कोई बच्चा बैठा, ठीक है, ये कोई बच्चा बैठा है इस टाइप से। तो ये बच्चा अगर इसके बारे में हम ऑब्जर्व करना चाहते हैं तो ये हमारा system हो गया, ठीक है। और इस बच्चे को छोड़कर जितनी भी इसकी चारों ओर चीज़ें हैं, चाहे वो टेबल है, मेज़ है, कुर्सी है, कुछ भी हो या फिर वायु हो, वो सारी चीज़ें क्या है, इसके लिए surrounding हो जाएंगी, surrounding का काम करेंगी, ठीक है। तो जैसा कि हमने अभी देखा, system को छोड़कर बाकी सबको परिवेश कहा जाता है। बाकी जो सारी चीज़ें हैं उनको क्या कहा जाता है, परिवेश कहा जाता है, ठीक है। तो जैसा कि यहाँ पे देखना, एक बोतल बनी हुई है, बोतल हम बोतल हमारी क्या है, system है, और बोतल को छोड़कर बाकी सब क्या है, surrounding है। इसके चारों जो भी चीज़ें हैं या फिर जो भी थिंग्स इसके बाहर हैं वो सारा हमारा क्या है, system है एक हिसाब से, ठीक है। तो क्लियर हुआ होगा system और surrounding में। अब बात करते हैं Boundary की। Boundary या सीमा, system और surrounding को जो अलग करे सीमा कहलाती है। अब देखना, सपोज that ये कोई बोतल थी ना, ठीक है। अब इस बोतल को जो surrounding से अलग करे या surrounding को इस system से जो अलग करे, उस चीज़ को हम क्या कहेंगे, सीमा कहेंगे, ठीक है। जैसे मैं एक कंटेनर ले लेता हूँ, एक कंटेनर है, ठीक है, और इसमें जल भरा हुआ है, इसमें वाटर भरा है। तो अब देखना अब क्या हो रहा है कि ये वाटर तो हमारा क्या है, system है, ठीक है, इसके अंदर जो है वाटर है वो system है, और इसके बाहर जितनी भी चीज़ें हैं वो हमारे क्या है, surrounding है। परंतु एक चीज़ देखना है यहाँ पे, जिस जो इस वाटर को, इस system को surrounding से कौन चीज़ अलग कर रही है, ये दीवार, ये वाली दीवार, ठीक है। तो ये इसके लिए क्या हो जाएगी, सीमा हो जाएगी या फिर Boundary हो जाएगी, ठीक है। तो क्लियर हुआ होगा, तीनों पॉइंट बहुत बेसिक से पॉइंट थे, ठीक है। अब समझते हैं इसके बाद types of system. System के कितने प्रकार होते हैं, system हमारे कितने प्रकार। तो यहाँ पर हमारे जो system के टाइप होते हैं बेसिकली तीन टाइप होते हैं, ठीक है। एक ओपन system होता है जिसे हम खुला निकाय कहते हैं, दूसरा हमारा क्लोज system होता है जिसे हम बंद निकाय कहते हैं, और तीसरा होता है हमारा आइसोलेटेड system या विलगित निकाय। तो इन तीनों के बारे में एक एक करके समझते हैं, आइए देखते हैं। तो खुला निकाय हम किसे कहते हैं? खुला निकाय ओपन system, ऐसा निकाय जिसमें system और surrounding के मध्य, ठीक है, system और surrounding मैंने ऊपर आपको एक्सप्लेन कर दिया है, तो आप इन चीज़ों को गौर करना कि system क्या होता है, माइंड में उस उसी टाइम ये चीज़ें आनी चाहिए कि क्या होती है, ठीक है। तो ऐसा निकाय जिसमें system और surrounding के मध्य ऊर्जा व पदार्थ दोनों का एक्सचेंज हो, खुला निकाय कहलाता है। अब समझना क्या बात है, ये बोलना चाह रहा है कि कोई एक कोई एक system ऐसा हो, ठीक है, ऐसा system हो जिससे क्या हो कि उससे surrounding के मध्य, ठीक है, surrounding के मध्य उससे ठीक है, एक तो पदार्थ का क्या हो, एक्सचेंज हो, और साथ में ऊर्जा का एक्सचेंज हो पाए। मतलब बोलने का तात्पर्य यह है सिंपल से कि कोई हमारा system ऐसा हो जिससे कि surrounding के मध्य या फिर surrounding से system में एक तो पदार्थ का एक्सचेंज हो पाए, मैटर का एक्सचेंज हो पाए, और दूसरा हमारा एनर्जी का एक्सचेंज हो पाए, तो उसे हम खुला निकाय कहेंगे। अब सम, अब देखना डायग्राम के माध्यम से इसको समझते हैं। माना एक बॉटल है, ठीक है, ये कोई बॉटल है। अब इस बॉटल को क्या, मैंने इसमें पानी भरा हुआ है, सपोज that, ठीक है, इसमें हमने पानी भरा हुआ है और ये ऊपर से कैसी है, खुली है। तो अब क्या कंडीशन यहाँ पे अप्लाई होगी देखना कि अब सपोज that बाहर गर्मी है, अभी बाहर का जो टेम्परेचर है वो हाई है और ये जो पानी है वो ठंडा है, ठीक है, ये पानी ठंडा है। अब थोड़ी देर बाद क्या होगा, क्या होगा कि जो बाहर का टेम्परेचर है वो अंदर आना शुरू हो जाएगा, है कि नहीं, अंदर आना शुरू हो जाएगा। और थोड़ी देर में आप इस पानी को देखोगे तो ये पानी आपको थोड़ा सा गुनगुना या फिर थोड़ा सा मतलब इसके टेम्परेचर में थोड़ी सी आ, ये इंक्रीज हो जाएगा इसका टेम्परेचर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि ऊर्जा बाहर ज़्यादा थी, अंदर कम थी, और फिर हमारा क्या हुआ कि बाहर से ऊर्जा आई और इस बोतल को, पानी को अधिक इसको, इसके टेम्परेचर को इंक्रीज कर दिया, ठीक है। तो बोलने का मत, मतलब वही है कि अगर किसी system से एक तो मैटर का और दूसरा एनर्जी का एक्सचेंज अगर surrounding में हो पाए, एक्सचेंज का मतलब surrounding से system में और system से surrounding, एक्सचेंज का मतलब ये है, ठीक है। तो ऐसे निकाय को हम, ऐसे system को हम खुला निकाय कहते हैं। अब इसके बाद बंद निकाय, बंद निकाय या फिर क्लोज system, ऐसा निकाय जिसमें system और surrounding के मध्य केवल ऊर्जा का एक्सचेंज हो पाए, पदार्थ का नहीं, उसे हम बंद system या फिर बंद निकाय या फिर क्लोज system कहते हैं। अब देखना क्या चीज़ है। अब यहीं पे मैंने उदाहरण दिया था कि ये बोतल है और ये खुली थी, तब ये कैसा system था हमारा, ओपन system था। क्यों? क्योंकि यहाँ से एनर्जी भी बाहर की ओर जाएगी और अंदर भी आ सकती है, और जो ये पानी है वो वेपर बन के बाहर भी जा सकता है, ठीक है ना। पर अगर मैं इसका यहाँ पे ढक्कन से इसे बंद कर दूँ, अब क्या कंडीशन होगी देखना कि जो ये हमारी बॉटल थी, ठीक है, इससे टेम्प एनर्जी तो हमारी एक्सचेंज हो पाएगी surrounding में, परंतु इससे हमारा मैटर का एक्सचेंज नहीं हो पाएगा, क्योंकि ढक्कन तो ऊपर से बंद है, ठीक है, उसके लिए कोई रास्ता है नहीं। तो इस प्रकार से यहाँ पे क्या होगा, केवल एनर्जी का एक्सचेंज होगा, मैटर का नहीं। तो ऐसे system को हम बंद निकाय या फिर क्लोज system कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखना, यहाँ पे डायग्राम के माध्यम से भी आप समझ सकते हो, एक Boundary सी है, बंद Boundary, ठीक है। इसमें क्या हो सकता है कि एनर्जी एक्सचेंज हो सकती है, पर इसका जो मैटर है वो उसका एक्सचेंज नहीं हो सकता, ठीक है। अब तीसरा है विलगित निकाय। विलगित निकाय है आइसोथर्मल system. इसको देखना, ऐसा निकाय जिसमें system और surrounding के मध्य, ठीक है, ना तो ऊर्जा का और ना ही पदार्थ का एक्सचेंज हो, विलगित निकाय कहलाता है। मतलब ऐसा system हमारा, ऐसा कोई system जिसमें क्या हो, surrounding और system के मध्य ना तो हमारी एनर्जी एक्सचेंज होगी और ना ही हमारा मैटर एक्सचेंज होगा। मतलब जो इस system के अंदर जो हमारा मैटर है उसका भी एक्सचेंज नहीं होगा surrounding और इसके बीच में, और साथ ही हमारी जो एनर्जी है उसका भी एक्सचेंज नहीं होगा। तो ऐसे system को हम विलगित निकाय या आइसोथर्मल system कहते हैं। अब इसका उदाहरण आप अच्छा खासा उदाहरण ले सकते हो, जैसे कि एक थर्मस होता है, थर्मस, उसमें अगर आप गर्म चाय रख दो, ठीक है, तो बहुत बहुत देर तक आपको गर्म ही मिलेगी, ठीक है। तो ये इस इसका क्या होता है, विलगित निकाय या आइसोथर्मल system होता है, क्योंकि यहाँ से ना एनर्जी बाहर जा पाती है और ना अंदर आ पाती है। साथ ही जो आपका मैटर है वो भी बाहर नहीं जा पाता है और ना ही अंदर आ पाता है। तो ऐसे system को हम विलगित निकाय कहते हैं। डायग्राम के माध्यम से थोड़ा सा इसे समझ लेते हैं। अब देखना, डायग्राम के माध्यम से कोई ऐसा system है और जो ये दीवार है, ये मतलब ये जो इसकी दीवार है, इसकी Boundary है, वो कैसी है, ऊर्जा रोधी है, ऊर्जा रोधी, और साथ में इससे आपका मैटर का एक्सचेंज भी नहीं हो सकता। तो ऐसे निकाय को हम विलगित निकाय कहते हैं। तो ये कुछ बेसिक से पॉइंट थे जिस जिन्हें आपके लिए समझना बहुत ज़रूरी था, ठीक है। ऐसी आपको वीडियो मिलती रहेंगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में।